हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू एकेजी ब्लॉग आज हम आपके सामने खर्गोष के बारे में कुछ रोचक जानकरियां लेकर हाजिर हैं तो आईए जानते हैं खर्गोष के बारे में रोचक तत्थ लंबे कानों और सामने के बड़े दातों वाला छोटा सा जीव है खर्गोष जो अपनी चंचल प्रविस्ट के कारण सबको बहुत ही प्यारा लगता है यहां लेपोरेडी परिवार का एक छोटा अस्थन पाई जानवर है जिसे खरहा और पिका भी सब मिली थे जंगलों घौस के मैदानों मरुस्तलों और पानी वाले इलाकों में मुख्य रूप से पाए जाता है खर्गोष मनुश की तरह इस्तंधारी जीव हैं मनुश्यों की तरह वे भी कर्म रख्त वाले होते हैं उनके बाल या फर होते हैं वे बच्चे जन्मते हैं तथा मादाएं अपने बच्चों के लिए दूद उत्पादन करती हैं 1912 के पूरू खरगोस रोडेंट अरथात चुवे और गिलहरी के स्रेणी में सम्मिलित किये गए थे लेकिन बाद में उन्हें लेगो फार्मा अरथात खरहा और पिका की स्रेणी में सम्मिलित कर लिया गया दुनिया में पाग्तु खरगोस की लगबक 305 और जंगली खरगोस की लगबक 13 प्रजातियां है अन्टार्कितिका महाधीत उचोड़कर खरगोस दुनिया के हर अस्थान पर पाए जाते हैं दुनिया के आदिज अधिक खरगोस उत्री अमेरिका में पाए जाते हैं वग्यानिक मानते हैं कि खरगोस की उसपक्ति उडरेरी और अफरीका में हूई थी तियू प्रजनन में समर्थ होने के कारट वे सिग्र ही पूरी दुनिया में फैल गए हाल ही के कुछ सालों में खरगोष को उन दीपो और दूरदराज के छेत्रों में लाया गया जहां वो स्वाभाविक रूप से नहीं पाय जाते थे खरगोष की अउस्तन लंपाई 40 से 50 सेंटीमीटर होती है और वजन 1.5 से 2.5 केजी होता है पालतु खरगोष का जीवन काल लगभग 8 साल होता है अच्छा पोसर मिलने के बाद वह 10 से 12 साल तक भी जीवित रह सकता है लेकिन जंगली खरगोष 2 या 3 स्वर्षों से अधिक जीवित नहीं रह पाते अगर आपको मेरा या वीडियो अच्छा लगा हो तो क्रीपा इसे लाइक करें कमेंट करें, सेयर करें और सस्क्राइब करना न भूलें धन्यवाद दोस्तों